क्या आप जानते हैं आश्चर्य किसे कहते हैं? इस मंदिर की वास्तुकला कुछ इस प्रकार की है कि सुबह की पहली किरण वेशाला, मंडप और गर्भगृह के छोटे से द्वार को चीरती हुई शिवलिंग पर गिरती है। मानो सूर्य भोलेनाथ को प्रणाम कर दुनिया में प्रकाश फैलाने की अनुमति माँगता हो। नमस्कार मित्रों, आज हम आपको मध्य प्रदेश के विदिशा शहर के उदयपुर गाँव में स्थित नीलकंठेश्वर महादेव के बारे में बताने जा रहे हैं। ऐसा माना जाता है कि इस मंदिर का निर्माण ग्यारहवीं शताब्दी में परमार वंश के शासनकाल के दौरान किया गया था। यह मंदिर स्थापत्य कला का एक उत्कृष्ट उदाहरण है। इस मंदिर की सबसे बड़ी सुंदरता इसकी अच्छी तरह से अनुपातिक और सुंदर ढंग से डिज़ाइन किए गए शिखर और नाजुक नक्काशीदार पदक हैं, जो इसके किनारे को सुशोभित करते हैं। यह मंदिर अपनी जटिल नक्काशी और वास्तुकला के लिए प्रसिद्ध है, जो उत्तर भारतीय और दक्षिण भारतीय शैलियों का मिला जुला रूप है। यह मंदिर महीन लाल बालुआ पत्थर से निर्मित अपनी सुप्रसिद्ध कारीगरी और नक्काशी का एक बेजोड़ नमूना है। इस मंदिर को इस तरह बनाया गया है कि महाशिवरात्रि के दिन भगवान सूर्य की पहली किरण मंदिर के गर्भगृह में स्थित शिवलिंग पर पड़ती है और ऐसा प्रतीत होता है मानो सूर्य देवता भगवान भोलेनाथ को प्रणाम कर विश्व में प्रकाश फैलाने की अनुमति मांगते हो। आइए अब हम आपको गर्भगृह में स्थित भगवान भोलेनाथ जी के दर्शन करवाते हैं। शिवलिंग पर एक पीतल का आवरण चढ़ा हुआ है, जो कि आप देख सकते हैं। यह पीतल का आवरण हर शिवरात्रि पर उतारा जाता है। मंदिर में शिवलिंग के पास ही माँ पार्वती की प्रतिमा विराजित है। भगवान शिव का यह मंदिर पूरे विश्व में प्रसिद्ध है। राजा उदयादित्य द्वारा बनवाए जाने से इस मंदिर को उदयेश्वर महादेव के नाम से भी जाना जाता है। इसकी कलाकृतियाँ खजुराहो जैसी है। गर्भगृह के दोनों ओर गंगा यमुना मानव रूप में उकेरी गई है, जो मंदिर में प्रवेश करने वाले भक्तों को आत्मा से शुद्ध करती है। मंदिर के चारों ओर देवी देवताओं और दिक्पाल की प्रतिमाएँ शोभायमान हैं। इसमें प्रमुख रूप से गणेश जी, विष्णु जी, माँ दुर्गा की प्रतिमाएँ विराजित है।